इसी बीच एक बड़ी जानकारी सामने आ रही है, जहां पर मध्यप्रदेश के इंदौर में कांस्टेबल की पिटाई की गई है। बड़ी जानकारी, अहम खबर आपको बताते हैं, मध्यप्रदेश के इंदौर में कांस्टेबल की पिटाई की गई है और युवक ने पुलिस कांस्टेबल की ही पिटाई कर दी। बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं, जहां पर पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और युवक ने कांस्टेबल को दौड़ा दौड़ा कर पीटा है। बड़ी जानकारी, अहम खबर आपको बता दें, गाड़ी टक्कर को लेकर विवाद हुआ था और इस वक्त की बड़ी जानकारी, अहम खबर आपको बता दें, जहां मध्यप्रदेश के इंदौर में एक कांस्टेबल की पिटाई हुई है। युवक ने कांस्टेबल को जमकर पीटा। ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जहां पर गाड़ी की टक्कर को लेकर तमाम विवाद हुआ था। बड़ी जानकारी, अहम खबर आपको बता दें, जहां पर पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और युवक ने कांस्टेबल को दौड़ा दौड़ा कर पीटा है। बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं, इस वक्त की वीडियो आपकी टीवी स्क्रीन पर है, जहां पर वीडियो में आप देख सकते हैं किस तरीके से एक युवक कांस्टेबल की पिटाई कर रहा है और मध्यप्रदेश के इंदौर की ये घटना है। बड़ी जानकारी आपको बताते हैं, जहां पर युवक ने पुलिस कांस्टेबल की जमकर पिटाई की है। पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। बड़ी जानकारी, अहम खबर, युवक ने कांस्टेबल को दौड़ा दौड़ा कर पीटा और गाड़ी टक्कर को लेकर विवाद हुआ था। बड़ी जानकारी, अहम खबर आपको बता रहे हैं, जहां मध्यप्रदेश के इंदौर में कांस्टेबल की पिटाई हुई है। इस वक्त की badi khabar आपको बता दें, युवक ने पुलिस कांस्टेबल की पिटाई की। इस वक्त की badi khabar, अहम जानकारी, पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। तो गाड़ी टक्कर को लेकर विवाद हुआ। बड़ी जानकारी, अहम खबर आपको बता दें, जहां पर कांस्टेबल को युवक ने जमकर पीटा है। मध्यप्रदेश के इंदौर का ये मामला है और वीडियो जो है काफी ज्यादा वायरल हो रहा है। युवक ने पुलिस कांस्टेबल को दौड़ा दौड़ा कर पीटा है। वीडियो आपकी टीवी स्क्रीन पर है, जहां पर गाड़ी टक्कर को लेकर विवाद हुआ था, जिस पर कांस्टेबल को दौड़ा दौड़ा कर युवक ने पीटा। वीडियो काफी ज्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और ये वीडियो आपकी टीवी स्क्रीन पर है, जहां पर मध्यप्रदेश के इंदौर में कांस्टेबल को पीटा गया। तो गाड़ी टक्कर को लेकर ये विवाद हुआ था। बड़ी जानकारी, अहम खबर आपको बता दें, जहां मध्यप्रदेश के इंदौर में कांस्टेबल की पिटाई की गई है और युवक ने पुलिस कांस्टेबल को जमकर पीटा है। तो पिटाई का ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है।
वहीं ज्यादा जानकारी के लिए संवाददाता नाज पटेल हमारे साथ इंदौर से जुड़ चुके हैं। क्या कुछ तमाम जानकारी है, क्योंकि जिस तरीके से वीडियो वायरल हो रहा है साफ तौर पर दिख रहा है कि युवक को फिलहाल कानून और पुलिस का कोई भी खौफ नहीं है, क्या कुछ कारण रहा?
श्रावणी, ये जो सोशल मीडिया पे पूरा वीडियो वायरल हो रहा है, यह इंदौर के एरोड्रम थाना क्षेत्र के गांधीनगर का बताया जा रहा है। और जो वजह सामने आई है वो यह है कि कांस्टेबल और युवक सामने से निकल रहे थे टू व्हीलर से और हल्का सा उनको टक्कर लग गई थी। इस बात से बौखलाए युवक ने कांस्टेबल की बुरी तरह से यहाँ पर पिटाई कर दी। हम यहाँ साफ तौर से देख रहे हैं कि कांस्टेबल द्वारा किसी तरह का कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है और युवक द्वारा लगातार उसकी पिटाई की जा रही है। सबसे बड़ी बात यह है कि वहाँ पर जो लोग खड़े हुए हैं, जो स्थानीय जनता है, वो भी कांस्टेबल की मदद के लिए आगे नहीं आई है। लेकिन यहाँ पर एक सवालिया निशान भी लगता है कि इंदौर में कमिश्नरी सिस्टम लागू हो गया है कि ऐसे में अगर कभी पुलिस वाले ही सुरक्षित नहीं है तो आम जनता का अंदाजा हम लगा सकते हैं कि कितने ज्यादा सुरक्षित होंगे। बहरहाल इस पूरे मामले को लेकर आला अधिकारियों का ये पूरा मामला संज्ञान में लिया है। अब देखना ये होगा कि युवक के खिलाफ क्या कार्रवाई की जाती है। इसके अलावा जो कांस्टेबल है <clears throat> उसकी मेडिकल जांच भी होगी <clears throat> और उसमें यह भी देखा जाएगा कि युवक को कितनी ज्यादा चोटें लगी है। तो युवक कांस्टेबल द्वारा जब इस मामले की रिपोर्ट दर्ज कराई जाएगी तो निश्चित युवक के खिलाफ आला अधिकारियों द्वारा सख्त कार्रवाई की जाएगी ताकि दोबारा इस तरह का घटनाक्रम ना हो सके। श्रावणी।
बिल्कुल नाज, तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।